हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने चैनल पे cricket aura by Ashish Rathi. और आज हमारे साथ फिर से एक बार मौजूद है केविन अग्रवाल सर। और आज हम आपके लिए बहुत ही एक डेलिकेट विषय लाया है, पर ये विषय, ये टॉपिक मुझे काफ़ी जनों ने पूछा है क्वेश्चंस इंस्टाग्राम पे, यूट्यूब पे कि इस रिगार्डिंग टॉपिक पे वीडियो बनाया जाए, और मैं बना नहीं पाया था अब तक, और इसमें मैं रिस्पेक्टिव प्रोफेशनल्स के साथ बनाने वाला हूँ। तो आज का जो टॉपिक रहने वाला है मास्टरबेशन के बारे में। मास्टरबेशन रिगार्डिंग काफ़ी लोगों को, काफ़ी प्लेयर्स को डिफरेंट डिफरेंट परसेप्शन है कि ये सही रहता है, गलत रहता है, इंजरी होती है। तो इसमें क्या करने वाले हैं गाइस, सबसे पहले मैं आपको एक क्लियर करना चाहता हूँ कि सबसे पहले जैसे आज आप Sports Physio के तौर पे इंजरी मैनेजमेंट रिगार्डिंग कि क्या इंजरी होती है ये रिगार्डिंग बताएंगे। फिर मैं इसमें लाइक अलग अलग पर्सपेक्टिव लेना चाहता हूँ। देखिए, मेरा काम है कि अलग अलग प्रोफेशनल्स के साथ पर्सपेक्टिव लोगों तक पहुंचाना, तो मैं पर्सपेक्टिव लेना चाहता हूँ और डिसीजंस बाद में आपके रहेंगे।
Right
तो मैं जो अलग अलग स्पिरिचुअल गुरुज है उनके साथ भी बनाऊंगा, स्पोर्ट न्यूट्रिशनिस्ट के साथ भी बनाऊंगा, एसएनसी कोच के साथ भी बनाऊंगा, अलग अलग डिफरेंट लोगों के साथ बनाऊंगा और ये विषय को थोड़ा सा गंभीरता से देखेंगे जो कि feel कर रहे हैं, काफ़ी दर्शक फील कर रहे हैं।
right
तो सबसे पहले स्वागत है सर आपका।
yes thank you.
और आज जो हमारा मेन क्वेश्चन है कि क्या मास्टरबेशन रेगुलरली करना चाहिए, रेगुलरली कर सकते हैं, उस रिगार्डिंग बहुत लोगों को, बहुत प्लेयर्स को लगता है कि इंजुरीज होती है या रिकवर नहीं होती है बॉडी, तो क्या इसमें सच्चाई है, क्या गलत है, क्या सही है, आप बताइए।
Hmm uh, सबसे पहले तो ऐसा कोई साइंटिफिक एविडेंस नहीं है कि ये करने से कुछ गलत होता है, नंबर वन।
Right hmm
और ये जो आपने टॉपिक लाया आज, ये बहुत ही कॉमन टॉपिक है कि मैं जब स्पोर्ट्स में काम करता हूँ, not only cricket, her sports में वो बच्चा आता है मेरे पास और मेरे को you know अकेले में ही फील्स शाय, लेकिन अकेले में पूछता है कि सर ऐसा करो तो तकलीफ तो नहीं है, sir ऐसा कर रहा है इसलिए तो इंजरी नहीं हो रही, सर ये करने से मेरे को थकावट तो नहीं होती है, रिकवरी में तकलीफ हो रही है क्या, performance अफेक्ट करेगा क्या?
right right right
ऐसा कुछ भी नहीं है, आप कर सकते हो if you want to do it.
hmm
Scientifically इस पर कोई ऐसा ये नहीं है कि अगर आपने किया या फिर आप थक जाते हो या बॉडी रिकवर नहीं करता है, ऐसा कुछ भी नहीं है, नंबर वन।
hmm
सेकेंड, येस, कुछ टाइम तक आपको you know tired feel होगा, वो basically ड्राउजी टायर्ड नहीं है, वो वो बेसिकली रिलैक्स्ड फील होता है।
drowsy feel होगा, हम्म ओके
सो, कुछ टाइम के लिए आपको रिलैक्स फील होता है तो आपको लगेगा मेरे को नींद आ रही है, नो मेरे को मूवमेंट करने में मेरे को नई इच्छा हो रही है, because your body is going into a relax phase, लेकिन वो बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन का रहता है।
हम्म हम्म hmm तो this okay, this is considered as stress buster.
हाँ,
Some some people say कि स्ट्रेस बस्टर।
डिफरेंट लोगों के हिसाब से डिफरेंट you know view है। अगर सपोज आप कोई ऐसे एक पर्सनालिटी से बात कर रहे हो जिसके हिसाब से ये गलत है, तो वो ऑब्वियसली सब नेगेटिव बात करेगा।
हम्म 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 ओके
आप कोई ऐसे पर्सनालिटी से बात कर रहे हो जो बोलता है कि हाँ इससे मेरे को और एनर्जी फील होता है, तो उसको एनर्जेटिक फील होगा।
हम्म हम्म
तो ये टेक्निकली ये साइकोलॉजिकल भी है।
ओके, तो स्ट्रेस बस्टर का भी काम करता है, ऐसा भी मैंने बहुत जनों से सुना है कि
अगर लगता है कि अगर जैसे मैंने कहा कि अगर ऐसे पर्सनालिटी है जो कर रहा है और उसको लगता है कि हाँ मेरा जो स्ट्रेस है पूरा निकल रहा है, so yes it works for him, why not.
हम्म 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 Okay, तो और इस रिगार्डिंग इंजुरीज होती है नहीं होती है, या कोई प्रिकॉशन कि
नहीं, इंजरी नहीं होती है, प्रिकॉशन भी ऐसा कुछ नहीं है। बस ये है कि बहुत ज़्यादा नहीं करना कि आप दिन भर,
ज़्यादा की परिभाषा सर थोड़ा सा दर्शकों को।
जैसे मैंने काफ़ी क्रिकेटर्स के सा, साथ में आया हूँ जो दिन में तीन तीन चार चार बार करने की कोशिश करते हैं।
ओके।
तो इसमें क्या होता है, आप एक तो डाइवर्ट हो रहे हो नंबर वन, कि आपको गेम से डाइवर्ट हो रहे हो कि आपके दिमाग में यही चल रहा है।
हम्म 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 हम्म
सेकंड, जैसे मैंने कहा कि आपकी बॉडी थोड़ी देर के लिए एक रिलैक्स फेज में जाती है, तो बेसिकली क्या हो रहा है, आप अपनी एनर्जी लूज कर रहे हो, you are getting relaxed and आपको हमेशा एनर्जेटिक रखना है, स्पेशली अगर ड्यूरिंग टूर्नामेंट है तो ड्यूरिंग टूर्नामेंट कैसा है, आप में जितना एनर्जी आप कंजर्व करोगे उतना परफॉर्म कर पाओगे।
हम्म हम्म hmm hmm हम्म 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 right.
सो I will prefer कि भाई टूर्नामेंट के टाइम पे ये ना करे, आप टूर्नामेंट के पहले कर लो या टूर्नामेंट के बाद कर लो, सो that आपके परफॉर्मेंस पे या फिर आपके कोई भी ऐसा आउटकम पे कुछ डिफिकल्टी या कुछ ऐसा ड्रॉबैक नहीं है।
ओके okay राइट. टूर्नामेंट के बीच में अ, मैंने ये सुना है, अब देखिए सर मैं तो अलग अलग जगह से सुना हूँ, तो वही मैं अब क्लैरिफाई करना चाहता हूँ।
हाँ, यस, यस,
तो मैंने कुछ लोगों से ये भी सुना कि टूर्नामेंट के अ, अगर आपका टूर्नामेंट अच्छा नहीं जा रहा है, you are too much consume की परफॉर्म नहीं हो रहा है वगैरह, तो you just need a break from that, then वो masturbation करते हैं, रिलैक्स फील करते हैं एंड उसकी वजह से थोड़ा सा मेंटली भी they feel fresh and to perform again.
हाँ, यस, हाँ, यस, हाँ, yes, Yes. तो जैसे कि आंसर आप ही ने दिया, जैसे मैंने कहा कि साइकोलॉजिकल इसका इफेक्ट बहुत अच्छा आता है।
तो हम्म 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 हम्म
तो अ, अगर कोई ऐसा चल रहा है कि उसका मैचेस बहुत ख़राब चल रहा है, परफॉर्मेंस नहीं आ रहा है, and he needs to get out of that phase कुछ देर के लिए ताकि वो रिलैक्स हो जाए।
हम्म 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 हम्म
तो हाँ, काफ़ी प्लेयर्स है, मैं काफ़ी प्लेयर्स को जानता हूँ जो ड्यूरिंग द टूर्नामेंट मैचेस के बीच में आके वो लोग मास्टरबेट करते हैं, जाके खेलते हैं, एंड उनको लगता है कि हाँ मेरी बॉडी बेटर परफॉर्म कर रहा है।
हम्म हम्म Okay.
It's all psychological basically.
Okay, psychology regarding है ये, पर physiology मतलब फिज फिज फिजी हाँ।
So yes, physiology, हाँ मतलब एनाटम एनाटॉमिक वाइज या फिजियोलॉजी वाइज इसका ज़्यादा इफेक्ट नहीं है।
ओके।
हाँ, आपको ये लोकेट करना है कि अगर आप ये चीज़ करते हो आपका परफॉर्मेंस बेटर हो रहा है कि आपका परफॉर्मेंस घट रहा है।
हम्म हम्म हम्म
मैंने ऐसे भी प्लेयर्स देखा है कि वो लोग आते हैं, सर मैं अच्छा खेल रहा था एंड then मेरे को कंट्रोल नहीं हुआ, मैंने किया और फिर मेरा परफॉर्मेंस एकदम ख़राब हो गया, क्योंकि वो डाइवर्ट हो गया गेम से।
हम्म हम्म ओके।
सिंपल स्ट्रैटेजी, अगर मेरे को किसी को हराना है और उसका परफॉर्मेंस अच्छा है, I try to break that strategy.
हम्म hmm Okay.
वो बंदा खुद अपने साथ वही कर रहा है, अच्छा परफॉर्मेंस को ब्रेक कर रहा है।
ओके।
सो, आपको बेसिकली अपने खुद का जो आ, ये है कि इंडिविजुअल्स, हाँ, खुद की बॉडी को समझना है कि ये करने से मेरा अच्छा हो रहा है कि ये करने से मेरे को कुछ देर के लिए मैं डाइवर्ट हो रहा हूँ या मेरे साथ खराब हो रहा है।
इंडिविजुअल को समझना है, अपन अवेयरनेस। राइट।
एक बार मैं समझ गया कि ये करने से मेरे साथ क्या हो रहा है, I can use it as a advantage.
Okay, तो परफॉर्मेंस रिगार्डिंग कुछ नहीं, ये साइकोलॉजिकल साइकोलॉजिस्ट के साथ हम स्पोर्ट्स साइकोलॉजिस्ट के साथ भी ये रिगार्डिंग वीडियो बनाने वाले हैं सर।
Yes, yes, yes,
तो मतलब इंजुरीज नहीं हो सकती है, इंजुरीज नहीं होती है इसको करने से।
नहीं, इसका और इंजरी का कोई कनेक्शन नहीं है।
इसको अ, इसको करने के बाद डायरेक्ट खेल सकते हैं या मतलब समझ लीजिए कि कल मैच है, आज मैंने किया तो उतना रिकवरी पीरियड मिला मुझे नींद का कि डायरेक्ट।
हाँ, यस, हाँ, इसमें अगेन ऐसा कोई रिकवरी पीरियड नहीं चाहिए।
हाँ, ओके
बहुत लोग ऐसे हैं जो करते हैं and then they go and perform.
okay
बहुत लोग ऐसे हैं जो बोलते हैं नहीं मेरे को सोना है इसके बाद।
ओके
सो, हर एक बंदे का अलग अलग you know outcome रहेगा।
राइट
सो, इसका और इंजरी का कोई कनेक्शन नहीं है, इसका रिकवरी का कोई कनेक्शन नहीं है, टेक्निकली uh, इसका परफॉर्मेंस का कोई कनेक्शन नहीं है। It's all in the psychology part of it.
okay. तो अ, जैसे ये टेस्टोस्टेरोन रिगार्डिंग जो जनरेट हो रहा है, स्पर्म रिलीज हो रहा है अपना काइंड ऑफ, तो मैंने ये भी सुना है कि चार घंटे उसके बाद में जिम नहीं करने को ना, एग्जैक्टली करने के चार घंटे बाद, ऐसा भी कुछ नहीं।
हाँ हाँ, नहीं ऐसा भी कुछ नहीं है। ये इसलिए अगेन कि कुछ टाइम के लिए आपकी बॉडी रिलैक्स हो जाती है एंड जब आप जिम जाते हो, वेट ट्रेनिंग करते हो, so you need that energy in you.
हम्म हम्म Okay
तो अगर आपकी बॉडी लुस्त है तो आपका एक तो परफॉर्मेंस अच्छा नहीं होगा, इंजरी के चांसेस ज़्यादा है।
हम्म हम्म
इसलिए बोलते हैं कि इमीडिएटली बाद में मत करो।
हम्म
बट अगेन किसी के लिए it works, किसी के लिए डज not.
Okay, तो इसमें कुछ ऐड करना चाहेंगे सर? मैं तो मेरे सवाल ख़त्म हो चुके हैं।
बहुत ज़्यादा नहीं करना, अपनी बॉडी को समझ समझना है कि वो आपके लिए अच्छा वर्क कर रहा है कि वो आपके लिए बुरा वर्क कर रहा है।
हम्म हम्म हम्म
बुरा तो नहीं, वो आपको थोड़ा रिलैक्स कर रहा है कि परफॉर्मेंस ख़राब कर रहा है।
हम्म हम्म
ये अगर लगता है कि uh, नो uh, दिन भर मेरे दिमाग में वही चल रहा है कि मेरे को करना है, मेरे को करना है, मेरे को करना है, सो that is wrong, क्योंकि you are being diverted from the actual thing जो आपको करना है, जो है क्रिकेट या कोई sports.
हम्म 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 राइट राइट।
So understand what it is, use it as an advantage.
हम्म
ऐसा मत करो कि आप इतना ज़्यादा कर रहे हो कि आपका जो परफॉर्मेंस है वही ख़राब हो जा रहा है। So use it as an advantage.
तो सर हफ्ते में एक बार दो बार अ, अच्छा, वो भी इंडिविजुअल बेस्ट है कि दिन में एक बार, हफ्ते में एक बार, ऐसा कुछ?
वो इंडिविजुअल बेस्ड है। यस, हाँ, कोई दिन में तीन बार करता है, कोई महीने में एक बार करता है।
तो कोई चेंज, कोई doesn't make any difference उससे म, म, हाँ ओके,
So doesn't make any sense. आप कोई तीन बंदे को खड़ा करके ये नहीं बोल सकते कि आप सेम करो। तीनों की इच्छा अलग अलग रहेगी, तीनों का टाइमिंग अलग अलग रहेगा, तीनों का आउटकम अलग अलग रहेगा। सो इंडिविजुअली सबका डिफरेंट है, इससे कुछ नहीं है।
मसल लॉस नहीं होगा ना उससे? ओके, तो I hope guys कि इससे काफ़ी आपके डाउट्स क्लियर हुए होंगे।
यस, यस,
और इस रिगार्डिंग मैं जैसे कि पहले भी कहा, डिफरेंट प्रोफेशनल के साथ वीडियो बनाना चाहता हूँ जो आपके साइकोलॉजी रिगार्डिंग भी काफ़ी आंसर्स देंगे और डाइट रिगार्डिंग भी स्पोर्ट न्यूट्रिशनिस्ट के साथ भी बनाने वाले बहुत सारे ऐसे वीडियोस बनाने वाले हैं अपन, स्पिरिचुअल रिगार्डिंग भी बनाने वाले हो इस विषय पे, ताकि हर तरीके से अपन मैं हमेशा से मानता हूँ कि सिर्फ वन डायमेंशनल नहीं है, हर तरीके से अपने को समझना ज़रूरी है एंड then decision लेना और आसान हो जाता है।
यस, उसको समझ पाए। राइट,
तो आई होप कि ये वीडियो पसंद आया होगा। कोई भी कमेंट है, कोई भी ऐसे डेलिकेट टॉपिक आप छेड़ना चाहते हैं जो आपको कहीं ना कहीं परेशान कर रहे हैं, जो आपको लगता है कि इजीली अवेलेबल नहीं है या सोशल मीडिया पे ये इजीली खुल के बात नहीं कर सकते, तो आप कमेंट बॉक्स में डालिएगा गाइस, हम ट्राई करेंगे, हम ट्राई कर रहे हैं।
खुल के बात नहीं कर सकते। Yes
तब पहले से ही मैं यूट्यूब चैनल इसलिए खोला हूँ कि ताकि ये शेयर कर सकूँ, सबके साथ नॉलेज शेयर कर सकूँ कि हर चीज़ में जो भी अपने को पीछे लेके जा रहा है या जो भी आगे लेके जा सकता है उस रिगार्डिंग नॉलेज शेयर कर रहा हूँ रिस्पेक्टिव प्रोफेशनल के साथ।
yes,
तो thank you so much sir जुड़ने के लिए हमको, और आई होप कि गाइज ये पसंद आया होगा वीडियो आपको, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट बॉक्स में डालिए और व्हाट्सअप ग्रुप पे भी डालिए, अपने दोस्तों के साथ में फैलाइए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अवेयरनेस पहुँचाइए।
most welcome,
फिलहाल के लिए इतना ही, till the next time, love you all.
thank you.